हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे SRH versus RR dream11 prediction के बारे में ग्रैंड लीग के लिहाज से। मज़ेदार वीडियो होगी क्योंकि प्रैक्टिकल वीडियो होगी और इसमें बोल्ड प्रेडिक्शन के साथ आपको मैं ये भी दिखाने वाला हूं कहाँ मैंने कॉम्बिनेशन यूज़ करे और अपनी ग्रैंड लीग्स विन करी। जैसे मैं माइंडसेट से कॉम्बिनेशन बनाऊंगा, opening plus five false one with proof दिखाऊंगा कि उन कॉम्बिनेशन से मैंने ग्रैंड लीग जीत रखी है, तो आज वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट बात करेंगे दोस्तों। 200 के हो गए हमारे टेलीग्राम में, तो उसके लिए let's thank let me thank you, ठीक है। तो सबसे पहले उसके लिए thank you बोलना चाहूँगा। वीडियो को शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए, अपना सपोर्ट बरकरार रखेंगे तो मुझे बहुत हेल्प होगी। और मेरा पेट्रोल आप लोग हो, ठीक है, मुझे पेट्रोल देते रहोगे तो ही मेरी गाड़ी चलती रहेगी, वरना मैं रुक जाता हूँ कहीं ना कहीं, मेरे साथ ये होता है, ठीक है। तो पेट्रोल डालते रहना, क्योंकि लोगों के लिए शायद पैसा वो होता है एक पेट्रोल, मेरे लिए पैसा नहीं, मेरे लिए प्यार एक पेट्रोल है जो आपका है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर बता रहा हूँ, ठीक है। अभी दोस्तों 200 के हो गए हैं हमारे टेलीग्राम पे, लेकिन फिर भी देखो कुछ लोग जो वीडियो देख रहे हैं जुड़े नहीं हैं अभी तक, तो भाई वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। हमारा वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर इतने लोग जुड़े हैं, there is something in it, ठीक है, वैल्यूएबल। आपको गेम चेंजर तक लास्ट मिनट तक मैं बताता रहता हूँ, ठीक है, तो ज़रूर आपने जुड़ना है। साथ में अगर आपने यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो पूरी देख लो, फिर शायद मन कर जाएगा सब्सक्राइब करने का, करेगा तो ज़रूर कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे यूट्यूब पे भी आपने हमें जुड़ जाना है, डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम लिंक है वहाँ भी जुड़ जाना है। मैंने आपका ले लिया दोस्तों डेढ़ मिनट, अब हम करेंगे काम की बात स्टार्ट। स्टार्टिंग में आपको विंस नहीं दिखा रहा, स्टार्टिंग में मैं, मैं बातें करना चाहूँगा। चलो एक ट्रेलर दे देता हूँ, एक ट्रेलर ये है, ट्रेलर्स और आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन कि मैंने ये क्यों टीम करी थी, किस सिचुएशन में करी थी, ताकि आप समझ पाए प्रैक्टिकली और मज़े से विन कर पाएँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे पहले हम कुछ देखेंगे ग्रैंड लीग के प्लेयर्स जो कि हमारे लिए अच्छे हो सकते हैं, डिफरेंट रह सकते हैं। देखो स्मॉल लीग में तो सैमसन बटलर और विलियमसन काफ़ी कॉमन सीवीसी रहेंगे, निकोलस पुरान एक डिफरेंट बन सकते हैं और ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन ट्राई कर लेना, ठीक है। लास्ट थ्री जो मैचेस इन्होंने खेले हैं तीनों में इन्होंने सिक्सटी प्लस स्कोर किया है, आपको याद होगा इंडिया के सामने ही, ठीक है। Then मेरे को यहाँ पे विष्णु विनोद भी ठीक प्लेयर लगे, बट खेलने के चांसेस कम है, otherwise is a good player. आखिरी दो मैचेस में इन्होंने भी फिफ्टी करी है। राहुल त्रिपाठी को एज कैप्टन ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, ठीक है। देवदत्त पडिक्कल है, हेटमेयर है, जायसवाल है, जायसवाल को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ओपनिंग प्लस फाइव में सीवीसी करोगे इनको, वो बताऊंगा कैसे। Rassie van der Dussen is most likely not gonna play, ill हैं थोड़े, अगर खेलते हैं तो ये ट्राइबल रहेंगे। ग्लेन फिलिप्स एक बहुत अच्छी ऑप्शन है, मैं आपको दिखा चुका हूँ, ये टी ट्वेंटी करियर में अपने पांच शतक या चार शतक कर चुके हैं। मैंने आपको दिखाया था पूरी सनराइजर्स की टीम ने इतने शतक नहीं किए जितने ये अकेले कर चुके हैं। रिसेंट में ये स्पिन बॉलिंग भी करने लगे हैं, गन फील्डर हैं, इनको आप जरूर ट्राई करना अगर ये खेले तो। मार्करम और फिलिप्स में कोई वन प्ले करेगा, इफ फिलिप्स खेलें तो ये सीधा सीधा ग्रैंड लीग पिक है, ठीक है। बाकी के प्लेयर्स आपके लिए उतना ज़्यादा ग्रैंड लीग का ऑप्शन नहीं है। हाँ, समद एक अच्छे फिनिशर है सनराइजर्स के और रवि कुमार समर्थ फॉर्म में है, प्रैक्टिस मैच में 42 किया। क्या हुआ, जहां वीडियो देखते हो वहां प्रैक्टिस मैच का स्कोर नहीं बताते क्या? कोई बात नहीं, cric11forecast में जुड़ो, प्रैक्टिस मैच का स्कोर कार्ड भी मिलेगा। पिछली वीडियो जो पैंतीस मिनट की डाली है हर एक डेटा के साथ डाली है, आपको हर एक प्लेयर का फुल टी ट्वेंटी रिकॉर्ड मिल जाएगा, उसमें आपको वेन्यू का रिकॉर्ड मिल जाएगा, ठीक है। इवन एम सी ए है फिर भी।
ठीक है। और किस प्लेयर ने एमसीए में लास्ट टाइम हंड्रेड किया था, इनमें से एक प्लेयर है, पता होना चाहिए आपको, जाके देखिए वो वीडियो, पैंतीस मिनट की वीडियो है, मिस मत करिए, एटलीस्ट आप उसको अच्छे से देखोगे आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। देन अब हम ऑलराउंडर्स में देखेंगे, देखो मार्करम एक डिफरेंशियल पिक है, सुंदर का बहुत कम यहाँ पे सिलेक्शन है, नॉट बैड ऑप्शन. नीशम खेल जाएं अगर फाइव डाउन पे आएंगे, इनमें से और कुल्टर नाइल में से एक खेलेगा, ये ग्रैंड लीग की भी और स्मॉल लीग की भी डिफरेंशियल पिक्स में मैं काउंट करूंगा। रोमारियो शेफर्ड को फिलहाल मैंने रखा भी हुआ है टीम में, ये आपको चार ओवर करके देंगे। गयाना के लिए खेले थे सीपीएल में, नौ मैच में अठारह विकेट निकाले थे, प्लस रन भी स्मैक कर सकते हैं। देन यहाँ पे अभिषेक शर्मा अब सात परसेंट सिलेक्शन हो गया, पाँच परसेंट था जब हमने वीडियो में बात करी थी। ऑब्वियसली इनके चांसेस है ओपनिंग करने के केन विलियमसन के साथ या फिर राहुल त्रिपाठी के साथ, क्योंकि ये लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं और वो दोनों राइट हैंडेड, उनमें से कौन ओपनिंग करता है श्योर नहीं है, लेकिन ये आपको जरूर ओपनिंग करते दिख जाएंगे, ठीक है। रियान पराग प्रैक्टिस मैच में अठासी करके आ रहे हैं, चालीस कर, उनचास करके आ रहे हैं, तो ये यार ये भी सॉलिड फॉर्म में है। पिछले दस मैचेस में इन्होंने असम से जो खेले हैं, छः इन्होंने फिफ्टीज़ मारी हैं, असम स्टेट से ये खेलते हैं। He is a good player. Last season इनके ग्यारह मैचेस में सौ रन भी नहीं थे। इस बार ही नोट करना, इनके बहुत जल्दी आपको रन देखने को मिल सकते हैं, मुझे बहुत पसंद है। देन गढ़वाल हैं जिनका मैं बता चुका हूँ, इनका प्रैक्टिस मैच में छः गेंद में बाईस रन थे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे इनफैक्ट ऐसे लिखना चाहिए। तो यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगा कि अच्छे खासे इनका रिनोन्ड यहाँ पे कह सकते हो for six hitting and all. Six hitting से मुझे याद है शशांक सिंह मेन सिक्स हिटर हैं और इनका तो बोला भी गया था जब आपको मैंने बताया था राजस्थान रॉयल्स में थे ये पिछले सीजन, एक सिक्स हिटिंग कॉम्पिटिशन हुआ था, ये विन करके गए थे तीन में से तीन मार के, ठीक है। बाकी यहाँ यहाँ पे मैं गढ़वाल का आपको इसलिए ज़्यादा रिकमेंड करूँ क्योंकि इनका बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में आया है नाम अभी, जैसे कल मैंने आपको बताया था वैसे ही इनका, जैसे अभिनव मनोहर का भी बताया था आपको, वो भी देखे थे, मुंबई इंडियंस के तिलक वर्मा का बताया था। तो ये मुझे लग नहीं रहा खेलेंगे, बट ये जब भी खेलेंगे ना उस दिन की आपकी ग्रैंड लीग पिक है, ठीक है। तो जब भी खेलेंगे। बॉलिंग में भुवनेश्वर कुमार, ट्रेंट बोल्ट, ये सब तो कॉमन है, डिफरेंट कौन है, ठीक है, डिफरेंट पे जाएंगे। नटराजन डेथ बॉलर यॉर्कर्स डालते हैं, काइंड ऑफ ले सकते हो टीम में, ठीक है। अबॉट अवेलेबल नहीं है, अगर कुल्टर नाइल खेल जाए वो डिफरेंशियल है, नीशम और इनमें से एक खेलेगा। गोपाल डिफरेंशियल है, लेग स्पिनर उमरान मलिक को लोगों ने नहीं लिया जबकि ये चार ओवर डालेंगे, ठीक है, डालने चाहिए। कुल यहाँ पे कार्तिक त्यागी के खेलने के थोड़े कम चांसेस हैं, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा, जो भी खेलता है डिफरेंशियल बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे अब देखो मार्को यानसन एक डिफरेंशियल पिक है क्योंकि ये ओवरसीज प्लेयर है, बट इनमें से और शेफर्ड में से कोई एक खेलेगा। देन यहाँ पे दोस्तों मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ जगदीशन सुचित पे। Left arm orthodox, left hand बल्लेबाज, स्ट्रोक्स अच्छे लगाते हैं, मुंबई इंडियंस साथ ऑलरेडी चैंपियन बन चुके हैं। अनुनय सिंह अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, इनको भी ट्रैक कर सकते हो। लेकिन अब ना मैं सिर्फ कुछ प्लेयर्स बोलूंगा जिन पे आपको ध्यान देना है। एक जगदीशन सुचित, मैं सबका नाम ले लूंगा तो कोई फायदा नहीं है ना। रियान पराग, अभिषेक शर्मा ग्रैंड लीग में, रोमारियो शेफर्ड, नीशम, सुंदर, मार्करम, ये आपके स्मॉल लीग के भी ऑप्शंस रहेंगे, ठीक है। बल्लेबाजी में दोस्तों यहाँ पे I won't include anyone except Glenn Phillips अगर खेल जाए, और विकेट कीपिंग में वही प्लेयर हैं। तो ये कुछ हमारे जो हो गए वो basically main grand league picks हैं, ठीक है। अभिषेक शर्मा ओपनिंग पे आएंगे, ग्लेन फिलिप्स अगर खेलते हैं टू से थ्री डाउन आएंगे, देन रियान पराग थ्री से फोर डाउन आएंगे, और आपको सुचित भी अच्छी खासी अगर खेल जाएं तो बॉलिंग करके देंगे, क्योंकि प्लेयर बढ़िया, लास्ट सीजन भी ठीक खेले थे। Let's create some grand league combinations, let's go with the basic opener plus five, ठीक है। ओपनर प्लस फाइव में हम क्या करेंगे, दोनों ओपनर को लेंगे। देखो राजस्थान से एक्सपेक्टेड जो मुझे है अभी वो है कि जॉस बटलर आपको ओपनिंग करके देंगे मोस्ट लाइकली अलॉन्ग विद यहाँ पे यशस्वी जायसवाल, ठीक है। तो इनको हमने ले लिया। राजस्थान के पांच बॉलर हमें पिक करने हैं, बोल्ट, चहल, अश्विन, ठीक है, और होंगे मेरे हिसाब से यहाँ पे इनके साथ एक यहाँ पे बोल्ट आ गए, अश्विन आ गए, चहल आ गए, प्रसिद्ध कृष्णा, और एक ऑलराउंडर हो सकते हैं जिमी नीशम, या फिर जिमी नीशम नहीं तो नेथन कुल्टर-नाइल। ये सिचुएशन पे डिपेंड करेगा फिफ्थ बॉलर, अभी के लिए नीशम मान लेते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे अब देखो, क्योंकि मैं मान रहा हूँ कि राजस्थान रॉयल्स के ओपनर दोनों फुल टारगेट चेस कर रहे हैं, उनकी तरफ से मुझे बॉलर भी पांच मिल गए हैं। सनराइजर से मुझे कोई बॉलर नहीं चाहिए भाई। क्यों नहीं चाहिए बॉलर? क्योंकि मेरे को कोई विकेट लग नहीं रहा जाएगा, इस कॉम्बिनेशन को मैं बना ही इस हिसाब से रहा हूँ। तो बल्लेबाज चाहिए मुझे जो सनराइजर्स से रन करें। विलियमसन, त्रिपाठी, निकोलस पुरान की तरह बैठे हैं भाई, निकोलस पुरान, और एक प्लेयर को आप और ले सकते हो, मार्करम को लेना है, सुंदर को लेना है, वो टोटली आप कॉल कर सकते हो। सुंदर को लेने का एडवांटेज ये है कि अगर लास्ट में एक आधी विकेट चले भी जाती है तो काम आ जाएंगे। तो यहाँ अभी के लिए मार्करम को ले लेते हैं। अब ऐसे कॉम्बिनेशन में देखो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बटलर और जायसवाल को है। बटलर को काफ़ी लोग दे देंगे लेकिन जायसवाल को नहीं देंगे लोग बीसी, ठीक है। इवन सिलेक्शन इनका थर्टी परसेंट के राउंड ही है, पहले तो ट्वेंटी एट था। तो यहाँ पे अगर आप नोट करो दोस्तों, अगर 150 का टारगेट है, ये दोनों सारा टारगेट चेस कर जाते हैं, मान लो 145, 150 तक मार जाते हैं तो बहुत बढ़िया। ओपनर जी दोनों सारा टारगेट चेस कर जाएं तो ये टीम हिट है, क्योंकि उस केस में सनराइजर्स को विकेट मिलेगी नहीं, हमने बॉलर लिए नहीं, सिर्फ बल्लेबाज लिए हैं, और विकेटें मिलेंगी राजस्थान को जिनके हमने पांच बॉलर लिए हैं, क्योंकि कम टारगेट तभी मिलेगा। अब पीयूष भाई सारे बॉलर तो विकेट लेंगे नहीं, फॉल्स वन भी दिखा दो तो देखो ये फॉल्स वन हो जाता है। जब आपको लगे ना कोई बॉलर विकेट नहीं लेगा, मान लो नीशम को लग रहा है विकेट नहीं मिलेगा, तो आप जो टीम आपको लग रहा है हारेगी उसका एक बल्लेबाज और उठा लो, सुंदर। अब इन्होंने पंद्रह रन भी कर दिए तो पॉइंट बन जाएगा, एंड में आके विकेट भी ले गए तो ये हमारे फॉल्स वन प्लेयर बन जाएंगे। फॉल्स वन वो प्लेयर होता है जो वीक टीम का रहता है। इस केस में हमने स्ट्रॉन्ग टीम को राजस्थान माना है तो राजस्थान के लिए चेजिंग में ये कॉम्बिनेशन चल सकता है। सीवीसी आप यहाँ पे बटलर और यहाँ पे जायसवाल को कर सकते हो, किसी वीसी को अगर आपको चेंज करना है यहाँ बॉलर्स पे भी रोटेट कर सकते हो अगर आपको लगता है कोई तीन से चार विकेट ले लेगा। तो इसमें ऐसा भी मैं कॉम्बिनेशन जरूर ट्राई करूंगा अगर राजस्थान का चेज है, जहां बटलर के साथ चहल या फिर बटलर के साथ मैं ट्रेंट बोल्ट को लूंगा, ठीक है, कुछ ऐसा। अब ये दोस्तों सेम कॉम्बिनेशन मैंने यूज़ किया था, आप देख सकते हो आई एम द मैन जो मेरा टीम नेम है, टीम नंबर थ्री, मैंने same combination opener plus five use किया था। ओपनर सिडनी से करते थे विंस और जॉश फिलिपे, और उनके मैंने पांच बॉलर लिए थे। एक बॉलर तो डैनियल क्रिश्चियन को विकेट भी नहीं मिला था, बस उन्होंने कैच किया था, फिर भी वो मेरे को जितवा के गए। और सामने से मैंने क्या किया, कोई बॉलर नहीं लिया क्योंकि विकेट गया भी नहीं था इस मैच में। जब मैंने बॉलर नहीं लिया कोई तो मेरा फ़ायदा हुआ, क्योंकि लोग कितने सारे लाए होंगे, सोचो पर्थ जैसी टीम जो अपनी बॉलिंग पर चलती है उसका मैंने एक भी बॉलर नहीं लिया था। और जो जो प्लेयर लिए उनमें से तीन तो बेस्ट रही, बस एक रॉय नहीं रहे थे, और रॉय के साथ भी जो सामने थे ना उनके भी नौ दस ही पॉइंट थे, ठीक है, तो कोई फ़र्क नहीं है। यहाँ पे मैं ईजिली ग्रैंड लीग जीता। और आपको बता दूं इसमें actually false one mega grand league जीता था, जिसने डैनियल क्रिश्चियन की जगह पर्थ के एक और जो बल्लेबाज थे जिन्होंने I think around twenty three score किए थे, कुछ ऐसा हुआ था, विनर के 700 के करीब पॉइंट थे, मुझे आज भी याद है, ठीक है। तो ये कुछ ऑप्शंस आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। अब इसी में वीसी अगर यहाँ पे हम इंग्लिश भी करते हैं, रिवर्स कैप्टन कर लेते हैं, एक टीम यहाँ का एक टीम यहाँ का, तो भी ये आपके लिए और अच्छा हो जाता, क्योंकि इंग्लिश के एज वीसी ज़्यादा पॉइंट आते फिलिपी के मुकाबले, ठीक है। तो मार्जिन ऑफ एरर भी है, फिर भी देखोगे ये आपके सामने रिजल्ट है। 199 वाली लीग में 12,000 लोगों में उस टीम की आई थी 5 रैंक। थोड़ा सा चेंजेस होता वही रैंक 1 जा सकती थी, वैसे कोई फर्क नहीं है क्योंकि 10,000 इसमें टॉप प्राइस था, ठीक है। ये देखोगे आप इस पे 59 लोग वाली लीग में इसी टीम से मेरे 10,000 आए थे। मेरे बाकी के कॉम्बिनेशंस भी आप देखोगे एटलीस्ट विन जोन में तो आए ही थे। ये एक और कॉन्टेस्ट था, इसमें रैंक 3 आई थी 25,000 लोगों में। ये हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने टॉप 3 आप कह सकते हो यूज़ किया था टॉप 4 के साथ, वो भी आपको दिखाऊंगा, और ये ग्रैंड लीग जीते थे, ठीक है। और फॉल्स वन मैंने ये भी आपको दिखाया था, वो काइंड ऑफ जहांगीरपुर भाई थे, मतलब इनकी टीम नेम था, इन्होंने हमारे यहाँ से खेला था और काफ़ी अच्छी रैंक लेके आए थे। ये पिछले आईपीएल का ही मैच है, if I am right match 4 या मैच 5 है, और दिल्ली ने वहाँ पे लगभग ओपनर प्लस 5 कर दिया था, लास्ट में इकट्ठे विकेटें गई थी, शार्दुल ठाकुर को आई थिंक विकेटें मिली थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी रैंक 4 आई थी मेगा वाले कॉन्टेस्ट में, भैया 1 करोड़ से 3 कदम दूर। आपको पता है इनके वीसी ओपनर नहीं थे, इन्होंने पृथ्वी शॉ को वीसी दिया होता, अगर ओपनर को अगर वीसी दे दिया होता तो सीधा इनके 1 करोड़ थे और फोरकास्ट फैमिली नाचती पार्टी करती उस दिन। ये देखो ये जीते थे आईपीएल की सीरीज जारी रखना 11 कॉम्बिनेशन वाली, जहां मैं सिखाता था, ये भाई 7 लाख रुपए लेके गए थे आईपीएल में, ठीक है। बाकी ये कडल के एक भाई हैं, ये तो काफ़ी अच्छे हैं, मेरे को मेल भी करते रहते हैं, कई बार जीतते रहते हैं, अब तो ये काफ़ी एक्सपर्ट बन गया विवेक भाई। विवेक भाई एक कमेंट कर देना अगर वीडियो देख रहे हो। ये मेरा पिछले आईपीएल का है, ठीक है। इसमें मैंने क्या किया था, टॉप 3 प्लस 4 किया था, कुछ ऐसा ही कॉम्बिनेशन था। तो ये देखो टॉप 3 प्लस 4, एक विकेट गया था सनराइजर्स का, और बाकी बॉलर सारे सनराइजर्स के लिए गेम बनाई, 1 लाख लेके गया। ये भी रीड कर लेना क्योंकि ये शुरू से थीम रही है फोरकास्ट फैमिली की, ठीक है। तो ये आपको मैं दिखाता जा रहा हूँ। ये वो जहांगीरपुरी भाई है जिनकी रैंक 4 आई थी, ठीक है। तो इनकी टीम देखो दोस्तों, वो कॉम्बिनेशन में फॉल्स वन हिट हुआ था, इन्होंने लगभग फॉल्स वन किया था। इनकी गलती क्या थी, मतलब गलती नहीं थी यार, <laughs> जो बंदा 3.5 लाख खेल जीत के गया, 18 लाख भी है 15 लाख भी जीते थे एक लीग में, टोटल 18 लाख भी नहीं था। तो यार यहाँ पे बस इनके वीसी पृथ्वी शॉ होते ना, ओपनर प्लस 5 जैसा लगभग कॉम्बिनेशन हो जाता, बट एक्चुअली ओपनर प्लस 5 नहीं है। If you see this is false one. False one में इन्होंने क्या किया है, इन्होंने बस वीसी चेंज कर लिया और फॉल्स वन में एक बॉलर को उठा लिया, शार्दुल ठाकुर को। इन्होंने पता है क्यों उठाया था, मैं आपको क्या बोलता हूँ, फॉल्स वन बेस्ट कौन होते हैं, बॉलिंग ऑलराउंडर्स। तो ये इनका वीसी रहा, मतलब ये इनकी टीम में फॉल्स वन रहा, बाकी इन्होंने सिमिलर कॉम्बिनेशन रखा और आप इनकी रैंक देख सकते हो, ठीक है। इवन इन्होंने पंत को रख लिया था क्योंकि मैंने आपको बताया था कई बार ऐसे कॉम्बिनेशन में विकेट कीपर कैचिंग स्टंपिंग से पॉइंट देता है, एग्जाम्पल आपके सामने है। तो जिसका हिट कर जाए भैया वो सीधा डायरेक्ट हिट करेगा, और मैं चाहता हूँ आप में से किसी का कोई तो आए, लेके तो आओ ग्रैंडली।
ये मेरे को भेजा भी था, ये I am the fan हमारे ही सब्सक्राइबर है कि ये देखो ये जीते थे, फिर इनका मुझे मेल भी आया था प्रॉपर। फॉल्स वन का एग्जाम्पल, और मैंने आपको दिखाया कि फॉल्स वन भी हिट हो सकता है। मेरा फेवरेट एक्चुअली जो मोस्ट यूज्ड मैं करता हूँ फॉल्स वन है, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम एक आधी विकेट चले ही जाती है, फॉल्स वन गेम में आ जाता है। लोग ओपनर प्लस फाइव समझ गए हैं, फॉल्स वन भी अब समझ रहे हैं। मैं दो साल से समझा रहा हूँ, अब तो लोग कॉपी करने लग गए हैं, बड़े से बड़े गुरु आ गए हैं फील्ड में कॉपी करने हमें। अब क्या करें, ट्रेंड सेटर तो हम है ही, ठीक है। क्रेडिट हमें कभी नहीं मिलता भाई, क्योंकि हम ना पैसे नहीं दिखाते। आज विनिंग दिखाई है ना, आपको पता है, ये विनिंग कभी दिखाई नहीं मैंने किसी को, एक आधी बार दिखाई होगी क्योंकि मेगा ग्रैंड लीग थी। ऐसे ढेरों ग्रैंड लीग्स पड़ी हैं, आपको क्या लगता है मैं पूरे साल काम करता हूँ, मेरे पास दिखाने को नहीं होंगी। वो दो महीने आते हैं, कमाते कहीं और से हैं, दिखाते हैं आपको, आप लोग चले जाते हो पीछे, अब मर्जी आपकी है भाई, क्योंकि आपको जो राइट गाइड करता है ना, जो बिटर ट्रुथ बताता है, आप उसको फॉलो नहीं करते। जो आपको स्वीट लाई बता दे, आपको मैं एक करोड़ जिता दूंगा, अरे भैया आओ मेरे पास ढाई करोड़ लेके जाओ, कल मैंने जीते एक करोड़, अरे घंटा कुछ नहीं जीतते हो। वो कमाते दूसरे तरीकों से है, आप उनकी बातों में आ जाते हो। चलिए अब हमें क्या लेना देना, हम तो अपना बेस्ट करते हैं ऑनेस्टी से, चैन की नींद आती है, हार के भी हारेंगे तो भी चैन की नींद लेंगे, क्योंकि डिप्रेस डिमोटिवेट एक ही दिन हो सकते हैं, अगले दिन तो हमें जीना भी है ना, ठीक है ना। तो चलिए अब यहाँ पे ये बातें हो गई। अब आप कहोगे यार पीयूष भाई यार आप तो ग्रैंड लीग के अलावा थोड़ा पब्लिक लेसन देने लग गए हो, भाई ये भी जरूरी है, समझती नहीं है जनता, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम कुछ और कॉम्बिनेशन देखेंगे। देखो सनराइजर्स की टीम में भी ओपनिंग प्लस फाइव बनाना, ठीक है, पांच बॉलर उनके देखना, ओपनर मोस्ट लाइकली अभिषेक और मुझे लगता है राहुल त्रिपाठी या विलियमसन में से कोई होंगे। कोशिश करूंगा जो बल्लेबाजी क्रम में आए वो बताऊं, आप दोनों के साथ ट्राई कर लेना, क्या पता ओपनिंग पे दिखाए केन विलियमसन आ राहुल त्रिपाठी जाएं, और जो लोग बना के आएंगे उस केस में ओपनिंग प्लस फाइव आप डिफरेंट जाके उनसे आगे निकल जाओ। अब ये मैं बस बता रहा हूँ, मैं दिखा नहीं रहा, क्योंकि अब आपको समझ आना चाहिए, क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं, पहले क्या होता था मैं A to Z A step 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 सिखाता था भाई, अब उंगली पकड़ के नहीं, अब आप खुद जाओगे, सपोर्ट मेरा हमेशा साथ में आपके, ठीक है। में दोनों राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स, इनकी आदत है विकेटें देना, ठीक है, स्पेशली सनराइजर्स हैदराबाद। तो एक ना एक बॉलर गैलोर टीम बनाओ जिसमें बॉलर भरो, ठीक है, पाँच से छः बॉलर रखो। उस केस में मैंने यहाँ यूजी चहल को लिया, ट्रेंट बोल्ट को लिया, नेथन कुल्टरनाइल खेल जाए तो उनको लूंगा, लेकिन अभी रवि अश्विन को, प्रसिद्ध कृष्णा को, राजस्थान के चार गेंदबाज और सनराइजर्स के भुवनेश्वर कुमार। ऑलराउंडर्स में दोस्तों यहाँ पे मैंने अगेन एक बॉलिंग ऑलराउंडर रोमारियो या फिर वॉशिंगटन को ले लेते हैं, चलिए अभी के लिए। देन बल्लेबाजी में विलियमसन, त्रिपाठी और यहाँ पे जायसवाल को लेते हैं इस कॉम्बिनेशन में। अब जब हमारे पास विकेट कीपिंग में दो ऑप्शन है, आप यहाँ बटलर सैमसन दोनों को ले सकते हो या बटलर और निकोलस पुरान को भी ले सकते हो, जैसा आपको ठीक लगता है। कुछ भी कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो विकेट कीपिंग, विकेट कीपर्स में। बॉलर गिलोर टीम है, बॉलर ज़्यादा लिए हैं, बॉलर्स को लोग कैप्टनसी कम दे रहे हैं, लेकिन मैन ऑफ द मैच वही ले रहे हैं, उमेश यादव, मोहम्मद शमी, बॉलर कुलदीप यादव। चार मैच में आपको तीन man of the match bowler दिख चुके हैं अभी तक। और ओडियन स्मिथ कौन सा बल्लेबाज है, हालांकि उनको मिला बल्लेबाजी के लिए ही था। तो ये जो सारे जो बन रहे हैं मैन ऑफ द मैच, ये कैमियोस से बन रहे हैं अपने बॉलिंग के। तो यहाँ पे आप अपनी कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी दे सकते हो किसी यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट जैसे बॉलर को, या इवन अश्विन, सामने लेफ्ट हैंडर ज़्यादा है, मैंने वॉशिंगटन सुंदर को इसीलिए लिया है। राजस्थान के सामने लेफ्ट हैंडर्स देखो, जायसवाल लेफ्ट हैंडर हैं, देवदत्त पडिक्कल इनके पास लेफ्ट हैंडर हैं, इनके पास एक आधा और लेफ्ट हैंडर है। अगर जेम्स नीशम खेल जाए वो लेफ्ट हैंडर हैं।
यहाँ पे जायसवाल के बाद डीडीपी हो गए, जेम्स नीशम हो गए, अभी एक मिस कर रहा हूँ, शिमरॉन हेटमेयर, देखो कितने लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो ऑफ स्पिनर अपने आप गेम में आएगा वॉशिंगटन सुंदर। इनको ग्रैंड लीग कैप्टन भी कर लेना किसी कॉम्बिनेशन में, ठीक है। टेढ़ा कॉम्बिनेशन है लेकिन सनराइजर्स के फेवर में है। टेढ़ा कॉम्बिनेशन क्यों है? क्योंकि यहाँ पे मैंने मार्करम को लिया middle order, Williamson middle order most likely, ठीक है, ओपनिंग त्रिपाठी। तो पहले बल्लेबाजी करके इनके कॉन्ट्रीब्यूशन आ रही हैं अच्छे से। बॉलिंग में इनके मैंने तीन प्लेयर लिए, डेथ बॉलर नटराजन, शेफर्ड, सुंदर, और लेफ्ट हैंडर्स है तो you never know Markram भी बॉलिंग कर सकते हैं। टेढ़ा कॉम्बिनेशन इसलिए इनका मिडिल ऑर्डर पे बल्लेबाजी आ रही है, तभी मैंने चाहल और बोल्ट को भी लिया, कोई तो विकेट लेगा। और ऐसा कॉम्बिनेशन लोग जाएंगे नहीं, थोड़ा फ्री स्टाइल है इसमें हमेशा ना, फ्री स्टाइलिंग इज इंपॉर्टेंट. सिर्फ लॉजिक से भी टीम बनाओ, लेकिन फ्री स्टाइलिंग में अपने मन के प्लेयर्स भी ट्राई करो। ये वो टीम्स होती हैं जो आपको थर्टी का वन फिफ्टी, टू हंड्रेड दे देंगी एटलीस्ट, अगर आपकी दो चार टीम लॉजिक वाली, क्योंकि सारे लॉजिक तो वर्क नहीं करेंगे, अगर बाहर जाती है विनिंग जोन से, ये टीम आपको रिकवर करके देगी। स्ट्रेटेजी कैसे खेलना है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इस कॉम्बिनेशन में सीवीसी आप दो धाकड़ प्लेयरों को दो, वॉशिंगटन सुंदर को दो, शेफर्ड को दो, मार्करम को दो, इनको कोई देगा क्या? आप दोगे, ठीक है। इन लोगों को करो कैप्टन। इसी लिस्ट में अभिषेक शर्मा को डालो अगर अभिषेक शर्मा को ले रहे हो। ये धाकड़ प्लेयर यही बनेंगे आज के मैच में जो डिफरेंट है। ऐसे कॉम्बिनेशन में राजस्थान बल्लेबाजी करके कुछ नॉमिनली स्कोर करिए, बहुत ज़्यादा नहीं। सनराइजर्स के बॉलर्स विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है, in particular Washington Sundar, Shepherd, Bhuvneshwar and even Natarajan. अगर इन सबको विकेट्स मिल रही हैं दोस्तों, तो आप ये समझो कि हमारा कॉम्बिनेशन अच्छा बन गया। सब अब कहेंगे कि भाई ओपनर प्लस फाइव में तो ओपनर लेते हो, यहाँ पे केवल राहुल त्रिपाठी लिया। देखो मैक्सिमम टॉप ऑर्डर मैंने यहाँ ड्रॉप कर दिया। सनराइजर्स की तरफ से आप इवन त्रिपाठी की जगह अब्दुल समद को यहाँ ले सकते हो, किसी को भी, क्योंकि ये ओपनिंग पे है। इनफैक्ट लॉजिक यही कहता है कि इस कॉम्बिनेशन में आप इनको भी मत लो, त्रिपाठी को भी मत लो, आप यहाँ पे अब्दुल समद जैसा कोई प्लेयर ले लो जो नीचे आएगा। अब इनका भी टॉप ऑर्डर कोलैप्स मान रहा हूँ, विलियमसन ओपनिंग पे आएंगे, ठीक है, ओपनिंग नहीं तो वन डाउन, त्रिपाठी, त्रिपाठी के साथ अभिषेक शर्मा, इसमें अभिषेक शर्मा को भी हटा सकते हो, ठीक है, हटा दो इनफैक्ट, क्योंकि यहाँ पे हमने लिए हैं राजस्थान के दोनों बॉलिंग के जो ओपनिंग बॉलर होंगे, अगर वो भी आउट कर देते हैं एंड में आके हीरो बनेंगे निकोलस पुरान चेजिंग में। वन फिफ्टी सिक्सटी का टारगेट है, अकेले स्पिनर्स को पेल सकते हैं, वो कैपेबिलिटी इनमें है, इसलिए आरआर के स्पिनर्स को नहीं लिया। फिनिशिंग में सपोर्ट कर सकते हैं, और रोमारियो शेफर्ड भी बॉलिंग के लिए तो है ही। अभिषेक शर्मा की जगह यहाँ कोई और ले सकते हो, जो मन में है ले सकते हो, चाहे कोई भी आपको प्लेयर लेने का मन है, बटलर, सैमसन, एनीवन, ठीक है, आप सैमसन ले लो चाहे बटलर ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसा कॉम्बिनेशन कुछ कर सकते हो, चेंजेस करते जाना वीडियो में, बस दिमाग बढ़ाना, ठीक है। कैप्टनसी या पुरान को, वाइस कैप्टनसी कोई बॉलर उठा लो। अब यहाँ रिवर्स कैप्टन करना है, दो तीन विकेट एक्सपेक्ट कर रहे हो स्टार्टिंग में, तो बोल्ट या फिर कृष्णा को कर सकते हो, वरना सेफ जा सकते हो डेथ बॉलर भुवनेश्वर, नटराजन या शेफर्ड के साथ, ठीक है। एक हाई स्कोरिंग मैच के हिसाब की टीम है दोस्तों। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया था ना निकोलस पुरान का, आप राजस्थान के फेवर में अगर वैसा कॉम्बिनेशन चाहते हो तो वो हेटमेयर के लिए बनाना, ठीक है, वहाँ हेटमेयर को आप वीसी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अब ये देखो, ये जो कॉम्बिनेशन है इसमें मैंने रन्स माने हैं, तभी मैंने टॉप ऑर्डर को पूरा लिया है, बॉलर्स मैंने कम रखे हैं इस कॉम्बिनेशन में। अगर आप नोट करोगे इसमें मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी एक इक्वल मैच एक्सपेक्ट करते हुए, जैसे लास्ट टाइम राजस्थान का पंजाब से मैच हुआ था, दो सौ दो सौ दोनों टीम्स ने मारे थे, सैमसन ने और आई थिंक राहुल ने, लगभग दोनों ने शतक मारा था लगभग, क्योंकि आई थिंक राहुल 95 तक ही रह गए थे।
तो ऐसा ही कुछ कर सकते हो। यहाँ पर राहुल त्रिपाठी को आप कैप्टनसी दे सकते हो, बटलर और यहाँ पे सैमसन में से किसी एक को कैप्टनसी देके आप राहुल त्रिपाठी और विलियमसन में से किसी एक को दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप मान लो कि आप कैप्टनसी दे रहे हो बटलर को, वाइस कैप्टनसी दे रहे हो त्रिपाठी को, यहाँ पे आप मान लो कैप्टनसी दे रहे हो सैमसन को, वाइस कैप्टनसी विलियमसन को। ये क्या है? ये एक तरह का रिवर्स कैप्टन है। नॉर्मली अभी तक हमने बल्लेबाज के साथ गेंदबाज देखा था, इसमें हम मान रहे हैं दोनों टीम्स का एक ओपनर बड़े रन कर रहा है, ठीक है। और बॉलिंग में आप अपने जिस टीम को कैप्टन कर रहे हो, जैसे अगर आपका सैमसन कैप्टन है तो आप बॉलर यहाँ पे फिर उन्हीं के दो लो, लेकिन अगर आपका विलियमसन कैप्टन है तो बॉलर उनके दो ले लो, ठीक है। समझ पा रहे हो? अब थोड़ी बोल्ड बातें करेंगे, जैसे मैंने कहा था बोल्ड प्रिडिक्शन। देखो जो मुझे लग रहा है सनराइजर्स की जो गेम है वो सारी केन विलियमसन पे है। केन विलियमसन को इंपॉर्टेंट नॉक खेलना ही पड़ेगा, वरना सनराइजर्स बिखर जाएगी। यहाँ पे गेम आएगी अभिषेक शर्मा पे। फोर मेंबर अगर आप खेल रहे हो इस मैच में क्या होगा, कोई ना कोई अभिषेक शर्मा लाएगा आपके सामने, सात परसेंट सिलेक्शन बाहर में जाए, कोई ना कोई लेके आएगा अभिषेक शर्मा को, क्योंकि ये सब देख लेंगे ओपनिंग आ रहे हैं, ठीक है। दिन इनफैक्ट यहाँ पे फिर हम बात करें अगर बोल्ड प्रिडिक्शन की, तो मुझे जो लग रहा है बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट हिट हो सकते हैं, हाई चांस ऑफ हिट होने का, ठीक है। देन यहाँ पे यूजी चहल हिट हो सकते हैं, ये दो बॉलर्स। अब थोड़ा सा जो मुझे लग रहा है कि अगर सनराइजर्स की बॉलिंग पहले है तो नटराजन की बन जाएंगे, बाद में है तो भी इंपॉर्टेंट है बट फिर इग्नोर कर सकते हो। पहले बॉलिंग में नटराजन डेथ में आएंगे तो की बन सकते हैं, ये ध्यान रखना है। नेथन कुल्टर-नाइल नीशम में अगर जो भी खेलेगा वो हो सकता है मेरी स्मॉल लीग टीम में भी रहे, हाई चांस है, ठीक है। तो ये मैं देख के चलूंगा। अभी दोस्तों बल्लेबाजी में आपको बता दूं, I am expecting a big one from Rahul Tripathi. इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन कर देना, गट फील इनके साथ है, ठीक है। ये थोड़ा बोल्ड प्रेडिक्शन है क्योंकि मेरे को जो मन में है मैं वो बोलना चाहता हूँ। दस में से सात बार आठ बार सही होता है, फिर मेरे को बाद में होता है मैंने क्यों नहीं बोला, आज बोलने दो, ठीक है। निकोलस पुरान थोड़ा नीचे हैं, मैंने इनको स्मॉल लीग से ड्रॉप किया है, इनका बल्लेबाजी क्रम डिसाइड करेगा मैं इनको लूंगा कि नहीं, ठीक है। राजस्थान की बॉलिंग क्वालिटी वाली है, डेथ में इनके पास वीकनेस है, तो डेथ में अगर वीकनेस है निकोलस पुरान हिट हो सकते हैं, ठीक है। बटलर सैमसन तो है ही solid option. Samson always does well in first match, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, वो भी बता देता हूँ। लास्ट मैच जो इन्होंने इस ग्राउंड पे खेला था सेंचुरी मारी थी, ठीक है। अब back in IPL 2017 I think ये दिल्ली की टीम में थे तब संजू सैमसन। तो ये चीज़ें हैं जो मैं आपको इंपॉर्टेंट कुछ बताना चाहता था बोल्ड प्रेडिक्शन में। हेटमेयर से थोड़ी फेल वाली फीलिंग आ रही है मुझे पर्सनली, ठीक है। जायसवाल से मुझे ऐसा लग रहा है ट्वेंटी से थर्टी रन की उम्मीद कर सकते हो, इवन थर्टी फाइव की कर सकते हो, उससे ज़्यादा मुझे लग रहा है इस मैच में शायद ना करें। फिर भी मैं ग्रैंड लीग में कैप्टन करूंगा क्योंकि अंडर नाइनटीन के कैप्टन थे अपने, और मुझे लगता है कि बहुत प्रैक्टिस जो इन्होंने करी है उसका इनको फ़ायदा मिलेगा। गोलगप्पा की, गोलगप्पे भेजते थे इनके फादर आई थिंक, और अब ये आके लोगों के कैप्टन बनने के लिए तैयार हैं, कर सकते हैं कुछ। तो इनको मैंने पहली कॉम्बिनेशन में आपको वीसी भी दिखाया था बटलर के साथ। तो ये कुछ बातें हैं जो मैं आपसे करना चाहता था। यहाँ पे ऑलराउंडर्स में मुझे लग रहा है कि यहाँ मेन गेम चेंजर्स हैं, मेन गेम चेंजर्स। कल कृणाल और तवतिया किस सेक्शन में थे? इसी सेक्शन में। क्या मेरी वीडियो टीम में वो थे? दोनों नहीं थे। लास्ट में पिच का देखा, अरे भाई स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर्स तो चल सकते हैं, तवतिया भी डाल लिए, कृणाल भी डाल लिए। बॉलिंग देखी थी कृणाल की कल, मजेदार बॉलिंग थी। वैसा ही कुछ इसमें मैच में सुंदर अगर नीशम खेल जाए वो, नहीं तो शेफर्ड, ये तो खेलेंगे, ठीक है। ये सेक्शन की बनेगा। देखो ग्रैंड लीग में मेरे दिल के पिक मैं रियान पराग को भी ट्राई करूंगा। These were some bold predictions I wanted to make. उम्मीद करता हूं कि कुछ आपको अच्छा लगेगा और कुछ काम आएगा आपको। मोटिवेशन के लिए विनिंग भी दिखाई है। बी हैप्पी एंड मोटिवेटेड। बहुत लोग होते हैं जो नेगेटिविटी में आपको डालेंगे, उनसे दूर रहो। जो खुश रहते हैं, जो खुश रखते हैं, उनके पास रहो, आपकी चीज़ें अच्छी चलेंगी। Attract goodness happens goodness, okay. आपको खुद दिखा रहा हूँ, मैं खुद बीस टीम्स क्रिएट नहीं कर पा रहा क्योंकि अभी स्टार्टिंग के मैचेस हैं, मुझे और भी आपको चीज़ें अपडेट करनी रहती हैं, वरना ग्रैंड लीग निकालेंगे बहुत जल्दी, पांच मैच हो जाएंगे। अब हमें लगभग इनकी इलेवेंस पता लग जाएंगी, फिर खेलेंगे बीस टीम से, मैं भी खेलूंगा, मजा करेंगे, ठीक है। इस मैच में भी मेरी दो ही टीम्स बनी थी, तो मेरे पास पूरा कोशिश करने के बावजूद दो दो टीम ही बना पा रहा हूँ और लास्ट में ही ज्वाइन करता हूँ। अदरवाइज ग्रैंड लीग लेके आनी है हमें, आप लेके आओ अभी के लिए, मैं भी लेके आऊँगा, मजे करेंगे, ठीक है। चलिए सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो, और अगर आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े तो किस बात का वेट है यार, अभी तक नहीं जुड़े तो मुझे लगता है आप इंटरेस्टेड ही नहीं हो। वीडियो के लिंक में फिर भी डिस्क्रिप्शन है, जुड़ना है जुड़ जाओ। अगली वीडियो में मिलते हैं।